प्रदेश की सरकार और केंद्र की सरकार मेरे हत्या की साजिश करने वालों के साथ शामिल हैं। भाजपा सरकार मेरी हत्या कराना चाहती है।
तो सपा के नेता स्वामी प्रसाद मौर्य अपनी हत्या की साजिश का आरोप लगा रहे हैं योगी मोदी पर। स्वामी कहते हैं कि बीजेपी सरकार उनको डराने धमकाने वालों को शह दे रही है। स्वामी राजू महंत दास के साथ हुई हाथापाई के मामले में कहते हैं कि साधु वेश में ये आतंकी चेहरे हैं, इन्हें सरकार को चिन्हित करके खुद ही एक्शन लेना चाहिए था, लेकिन ना खुद से सरकार ने कोई एक्शन लिया ना बार बार कहने पर। वो सीधे सीधे योगी सरकार पर आरोप लगा देते हैं कि जिस तरह से आतंकी संत महंत खुलकर उनको धमका रहे हैं, ये सब बीजेपी की देन है।
साधु वेश में जो आतंकवादी और आपराधिक चेहरे हैं, सरकार को चिन्हित करके उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई करनी चाहिए थी, एफ I R दर्ज करानी चाहिए थी। स्वतः संज्ञान लेते हुए ऐसे बयान देने वालों को, जिन्होंने सार्वजनिक बयान दिया, इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट मीडिया के सामने बयान दिया, बयान देते हुए उनकी फोटो भी है, और उसके बावजूद सरकार के कान पर जूं नहीं रेंग रही है। इसका मतलब है भाजपा, प्रदेश की सरकार और केंद्र की सरकार मेरे हत्या की साजिश करने वालों के साथ शामिल हैं। भाजपा सरकार मेरी हत्या कराना चाहती है और इसीलिए ऐसे घटिया बयान देने वालों के खिलाफ भी सरकार किसी प्रकार की कार्रवाई करने से कतरा रही है। सरकार ने अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। नतीजा है इस प्रकार की साजिश करने वालों का हौसला बुलंद है।
स्वामी यही नहीं रुकते, वो कहते हैं कि उन्होंने दो दो बार अपनी सुरक्षा और ऐसे लोगों के खिलाफ एक्शन के लिए सी एम से लेकर पी एम और राष्ट्रपति तक को खत लिखा, लेकिन कोई एक्शन नहीं इन कथित संतों पर लिया गया।
और इसीलिए ऐसे घटिया बयान देने वालों के खिलाफ भी सरकार किसी प्रकार की कार्रवाई करने से कतरा रही है। हमने अपना सुरक्षा संबंधी पत्र एक बार नहीं दो दो बार दे दिया है। एक पत्र माननीय प्रधानमंत्री जी को और एक पत्र महामहिम राष्ट्रपति जी को। साथ ही साथ हमने उत्तर प्रदेश के प्रमुख सचिव गृह को भी इस आशय का पत्र दिया। इसके पहले भी मैं माननीय मुख्यमंत्री जी को, प्रमुख सचिव गृह को भारत सरकार के माननीय प्रधानमंत्री जी को और प्रमुख सचिव गृह को, माननीय गृह मंत्री भारत सरकार को भी पहले भी पत्र भेज चुका हूं।
वो कहते हैं कि इसलिए ताज होटल में उनके साथ ही सब कुछ हुआ। उन पर फरसे भाले से हमले की साजिश रची गई।
और कल ए बी पी न्यूज के कॉन्क्लेव में भी ऐसे ही चेहरे वहां शामिल थे जिन्होंने मेरा सिर तलवार से कलम करने का कसम खाया था, जिसने मेरा सिर कलम करने के लिए इक्कीस लाख रुपए की सुपारी देने की बात की थी। ऐसे चेहरे भी वहां मौजूद थे। मैं यहां बैठ करके टीवी का कॉन्क्लेव देख रहा था और जब मुझे अवगत हुआ कि यहां इतने लोग बैठे हुए हैं, फरसा और तलवार लेकर के आपके साथ बदसलूकी करते कर सकते हैं, तो मैंने ए बी पी के ऑर्गेनाइजर को कहा कि अगर इनको बाहर नहीं निकाला गया तो मैं नहीं आऊंगा। और नतीजा, बड़े जद्दोजहद के बाद ऑर्गेनाइजर की टीम के लोगों उनको बाहर निकाले, बगल एक कमरे में बैठाए और जब मैं आश्वस्त हो गया तो यहां से गया। इतने खतरनाक हत्या, सिर काटने, जीभ काटने, कान काटने, नाक काटने, हाथ काटने के बयान देने के बावजूद भी सरकार चुप है, यानी सरकार की मौन स्वीकृति मिली हुई है। इसीलिए ताज जैसे होटल में, जो बहुत ही लखनऊ का मशहूर होटल है, वहां पर मेरे पूर्व माननीय मुख्यमंत्री जी का, दोनों उप मुख्यमंत्रियों का कॉन्क्लेव में कार्यक्रम हो चुका था। उसके बाद मेरा कार्यक्रम था। जब मैं वहां पहुंचा, सुरक्षा की कोई व्यवस्था नहीं थी। लौटते वक्त एक इंस्पेक्टर, संभवतः एक अधिकारी बैठे मिले दिखाई पड़े थे।
वहीं इन आरोपों के बाद स्वामी खुला चैलेंज देते हैं कि अब चाहे जो हो जाए वो पीछे नहीं हटेंगे। पिछड़ों, दलितों, महिलाओं के सम्मान के लिए हर हाल में लड़ेंगे।
मैं पूरे देशवासियों से इस बात की अपील करता हूं कि आप सब शांति बनाए रखेंगे। मेरे ऊपर कितना भी हमला हो, कितना भी धमकियां क्यों ना आए, सरकार भी क्यों न शामिल हो, मैं महिलाओं के सम्मान, आदिवासियों, दलितों, पिछड़ों के सम्मान की बात अगर उठाई है तो पीछे कदम नहीं हटाऊंगा। अंतिम सांस तक मैं महिलाओं, आदिवासियों, दलितों और पिछड़ों के सम्मान की बात को उठाता रहूंगा। धर्म की आड़ पर इनको नीच अधम अपमानित और प्रताड़ित करने वालों के खिलाफ मेरी ये मोर्चेबंदी चलती रहेगी।
आपको बता दें कि कल एक चैनल के कार्यक्रम में हनुमानगढ़ी के महंत राजू दास और स्वामी प्रसाद मौर्य के बीच तीखी बहस शुरू हो गई थी। बाद में उस बहस की वजह से मारपीट तक की नौबत आ गई, जिसका एक वीडियो भी वायरल है, जिसमें राजू दास के साथ हाथापाई की तस्वीरें हैं। वहीं अब स्वामी चैलेंज कर रहे हैं कि ताज होटल की सी सी टी वी फुटेज देखी जाए तो सब दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। और इन सब के बीच उन्होंने बीजेपी सरकारों को लपेटे में ले लिया। स्वामी जिस तरह से बीजेपी सरकारों पर उनकी हत्या की साजिश का आरोप लगा रहे हैं, इस पर आप लोगों की क्या राय है? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। लखनऊ से अभिषेक मिश्रा की रिपोर्ट, UP Tak.